अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel home style food with me Waheeda. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी जो हम बनाएंगे फटे हुए दूध से। जी हाँ दोस्तों, जब कभी भी दूध फट जाता है तब हम उसमें से रसमलाई कभी-कभी बना लेते हैं या फिर कुछ और पनीर बना के कुछ और रेसिपी ट्राई कर लेते हैं। क्या आपने इस तरह से सैंडविच कभी ट्राई किया है? ट्रस्ट मी दोस्तों, बहुत बेहतरीन बनता है। तो आप भी चलिए ट्राई करिए। देखिए इस तरह से दूध मैंने एक लीटर उबालने के लिए रखा था, दूध फट गया, तो जिसके लिए मैं इसको फेंक तो नहीं सकती, एक लीटर दूध है, ज़ाया तो नहीं कर सकती, तो इसके लिए मैंने क्या किया, इसमें डाल दिया हल्दी आधे टीस्पून के जितना, और इसमें डाल दिया नमक, हरा धनिया और हरी मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दें। और फिर इसमें ऐड कर देंगे zeera powder और फिर एक इंच अदरक को कद्दूकस करके डाल देंगे। फ्रेश अदरक डालें फ्रेंड्स, ज़ीरा और अदरक नहीं मिस करना है फ्रेंड्स, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें, इसको मिस नहीं करना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको चूल्हे पर चढ़ा देंगे। लो फ्लेम में ही इसको पकने रखेंगे, जब तक कि इसमें उबाल नहीं आ जाता तब तक इसको पका लेंगे। तो चलिए मिलती हूँ मैं आपसे एक उबाल आने के बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से उबाल आने लगा है दूध में। अभी मैंने छन्नी और बाउल भी रेडी करके रख लिया है। इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसको छान लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसको छान लिया है, लेकिन इसको प्रेस करते हुए इसका पानी पूरा निथार लेना है फ्रेंड्स, पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो आ, हमारे सैंडविच नरम नरम गीले गीले लगेंगे। तो इसके लिए इसके अच्छे से इसको स्क्वीज़ कर लें। देखिए इस तरह से पूरी तरह से ड्राई कर लेना है हमें इसको। अभी जो पानी बचा है ये बहुत ही हेल्दी ड्रिंक होता है फ्रेंड्स, इसको फेंकना नहीं है, इसको भी हम ऐसे ही कंज्यूम कर सकते हैं। तो चलिए इससे सैंडविच तैयार कर लेते हैं। अभी इसको साइड में रख देंगे और अभी एक बाउल मैंने ले लिया है, इसमें डाल देंगे तैयार किया हुआ पनीर और फिर इसमें थोड़े से चॉप करके चेरी टमाटोज़ डाल रही हूँ मैं। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग जो भी आपको वेजिटेबल्स पसंद है वो डाल दें। मेरे पास चेरी टमाटोज़ थोड़े फ्रिज में थे तो इसके लिए मैंने इसको ही चॉप करके डाल दिया है। आप चाहें तो रेगुलर टमाटो भी डाल सकते हैं। और फिर मैंने डाला है इसमें खीरा, क्यूकम्बर को थोड़ा रफली चॉप करके मैं डाल दे रही हूँ फ्रेंड्स। जैसे कि मैंने कहा, आप यही वेजिटेबल्स डालना बोल के ज़रूरी नहीं है, आप चाहें तो अपने पसंद के जो भी वेजिटेबल्स डालना चाहते हैं वो डालें। अगर वेजिटेबल्स नहीं डालना चाहते तो थोड़ा टमाटो केचप भी इसमें डाल के मिक्स कर सकते हैं। और फिर इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून के जितना चाट मसाला, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी मैंने एक ब्रेड का स्लाइस ले लिया है, इसमें स्प्रेड कर देंगे पनीर के मिक्सचर को।
इवनली इसको ब्रेड पर स्प्रेड कर लेंगे और एक ब्रेड से इसको कवर करके थोड़ा सा इस तरह से ऊपर से प्रेस कर देंगे। अगर इसमें पानी होता फ्रेंड थोड़ा सा भी तो ब्रेड नरम होने लगता, तो इसके लिए मैं पहले से ही आपको बता रही हूँ, इसमें थोड़ा सा भी पानी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल अच्छे से स्क्वीज़ करके इसका पानी पूरा मॉइस्चर पूरा निकाल दें। तो और एक ब्रेड भी इसी तरह से तैयार करके रख लेंगे। पैन मैंने चढ़ा दिया है, इसमें थोड़ा सा बटर डालते हुए ब्रेड को दोनों साइड से सेक लेंगे। ऊपर से भी हल्का सा बटर मैंने लगा दिया है। फ्लिप करते हुए दोनों साइड से अच्छे से सेक लेंगे इसको। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, बन के तैयार है। इसको कट कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार हमारी सैंडविच बन के तैयार हुई है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये जो पानी निकला है फ्रेंड्स, इसको फेंकना नहीं है, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है गट हेल्थ के लिए, तो इसको फेंकना नहीं है, इसको भी कंज्यूम करें। बहुत ज़्यादा इस, ये भी बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस होता है। रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें फ्रेंड्स, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ आपसे मैं अगली रेसिपी में, तब तक अपनी दुआओं में मुझे भी याद रखिए। Thanks for watching.